starplus के सीरियल yehrishtakyakahlatahai में अभीरा की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। वैसे अभीरा की मुश्किलें कभी कम नहीं होती। अभीरा माँ तो बन गई है, लेकिन फिर भी अब उसे अपना जॉब भी ज्वाइन करना है और इसी के साथ साथ उसे बहुत टेंशन है कि उसके छोटे बच्चे को कौन संभालेगा, क्योंकि एक माँ ही होती है जो बच्चे का सबसे ज़्यादा अच्छे से ख्याल रख सकती है और बच्चे को भी माँ से अच्छी परवरिश कोई नहीं दे सकता। एक बच्चा वो भी इतना छोटा अपनी माँ के बिना आखिर कैसे रहेगा, यही अभीरा बार बार सोच रही है। उसे अपना जॉब तो ज्वाइन करना ही है क्योंकि वो तो उसका हमेशा से सपना था, लेकिन अब वो अपनी इस जिम्मेदारी और साथ में अपने काम को कैसे संभालेगी, ये उसके लिए सबसे बड़ी चुनौती होगी। उसकी राह में मुसीबतें फैलाने वाले तो बहुत लोग हैं। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है फूफा जी का, जो कभी भी अभीरा को पसंद नहीं करते। वो दादी साहब को भड़काने वाले हैं कि अब दादी साहब को सोचना चाहिए और अभीरा को काम पर नहीं जाने देना चाहिए, क्योंकि वो माँ बन चुकी है, अब वो फर्म को अच्छे से नहीं संभाल पाएगी। दादी साहब भी इस बारे में विचार कर रही है क्योंकि वो भी जानती है कि बच्चा बहुत छोटा है। कहीं ना कहीं ये बात सच है कि अभीरा अपने बच्चे के साथ साथ काम में उतने अच्छे से ध्यान नहीं दे पाएगी, क्योंकि उसे तो दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभानी है। अब सोचने वाली बात यह है कि क्या फूफा सा की बात पर दादी सा गौर फरमाएंगी, क्योंकि दादी सा की अभीरा फ़िलहाल फेवरेट बन चुकी है, इसलिए उनके लिए भी ये डिसीजन चेंज करना बहुत मुश्किल होगा। अभीरा और दादी सा के बीच में फिर से टेंशन्स बढ़ने तो नहीं वाले। सवाल कई हैं, जवाब बहुत जल्द पता चलेगा। इस सीरियल से जुड़े हर अपडेट के लिए हमारे चैनल को फॉलो ज़रूर करें।